Hello everyone, this is Shilpi Saxena, welcome to my channel Learning Hub. तो आज मैं यहाँ पे बिल्कुल बेसिक सी का स्टार्ट करने जा रही हूँ। इसमें मैं मतलब जो बच्चों को बिल्कुल कुछ भी नहीं पता है सी लैंग्वेज के बारे में, वो यहाँ इस वाले वीडियो को देखेंगे तो उनके बेसिक्स क्लियर होते जाएंगे। और फॉलोइंग वीडियोस में भी मैं बेसिक्स ही पूरा कवर करूँगी। अ, सब बच्चों की रिक्वेस्ट पे मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ कि उनको बिल्कुल कुछ भी नहीं पता था सी लैंग्वेज का। तो मैं आज इसमें ये भी बताऊँगी कैसे हम इंस्टॉल करते हैं, कैसे सी, सी प्रोग्राम को स्टार्ट करते हैं, कैसे हम, अ, रन करते हैं, कंपाइल करते हैं, वो सारी चीज़ें इसमें कवर करूँगी। तो बने रहिए इस वीडियो में मेरे साथ। So will start with the introduction कि सी लैंग्वेज एक्चुअली में होती क्या है। तो, अ, जब भी मुझे कंप्यूटर से कम्युनिकेट करना पड़ता है तो उनसे क्या होता है, कंप्यूटर से कम्युनिकेट करने के लिए कंप्यूटर लैंग्वेज यूज़ होती है। तो पहले लो लेवल यूज़ होती थी, फिर असेंबली लैंग्वेज आई जो कि बहुत डिफिकल्ट होती थी, स्पेशल स्किल्ड प्रोग्रामर्स ही हम उनको उसको यूज़ कर पाते थे। फिर हाई लेवल लैंग्वेज डेवलप हुई। तो सी क्या है, एक हाई लेवल लैंग्वेज है जो कि कंपाइलर बेस्ड लैंग्वेज है, अ, जिससे कि हम कंप्यूटर को प्रोग्राम सिंपल इंग्लिश में ईजिली लिख सकते हैं। कंपाइलर बेस्ड है मीन्स क्या होता है कि ट्रांसलेटर होता है जो कि सिंपल इंग्लिश को कंप्यूटर लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। लेकिन वो क्या करेगा, पूरा प्रोग्राम पढ़ेगा, जितने भी एरर्स आपने किया है उसकी list of errors bottom of the screen पे, अ, डिस्प्ले करेगा। जब आप सारे एरर्स को रेक्टिफाई कर लोगे तब वो आगे बढ़ के उसको एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है, उसको, अ, ऑब्जेक्ट कोड में कन्वर्ट करेगा और फिर प्रोग्राम एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। तो ये सी क्या है, कंपाइलर बेस्ड लैंग्वेज है and procedural programming language. Procedure means छोटे छोटे मॉड्यूल्स में, छोटे छोटे फंक्शंस में, छोटे छोटे प्रोसीजर्स में डिवाइड कर सकते हैं हम अपने एक बड़े प्रोग्राम को। प्रोसीजर यानी ये एक छोटा सा ही प्रोग्राम होता है प्रोग्राम के अंदर, जिसको कि मैं जब मर्जी कॉल कर सकती हूँ। सपोज मुझे एडिशन करना है दो नंबर का, तो मैं पूरा कोड लिखने की बजाय सिर्फ उस फंक्शन को कॉल कर लूँगी ताकि मुझे दोबारा से वो कोड, बार बार वो कोड ना लिखना पड़े, तो एक बार लिख कर मैं रख लेती हूँ। That is procedures बन जाते हैं। फिर it was initially developed by Dennis Ritchie in year 1972। ये हिस्ट्री है उसकी सी की। अब इस, ये बहुत इजी लैंग्वेज है। और एक और चीज़ बताऊँ मैं, जो सी या सी प्लस प्लस, जिसके सी या सी प्लस प्लस में लैंग्वेज, लैंग्वेज में कंसेप्ट्स क्लियर हो जाते हैं, वो किसी भी लैंग्वेज को बड़ी इजीली लर्न कर लेता है। क्यों? क्योंकि ये लैंग्वेज है ना, कोर है आपकी प्रोग्रामिंग की। इसमें अगर बेसिक्स क्लियर हो गए तो बाकी लैंग्वेज में थोड़ा बहुत सिंटेक्स का फ़र्क पड़ता है, बाकी सारी लैंग्वेजेस आप धीरे-धीरे सीख जाओगे अगर आपको सी या सी प्लस प्लस आ गई। सी प्लस प्लस जैसे थोड़ी सी चेंज है, Java almost C plus plus जैसी है, फिर पाइथन तो बहुत ईजी लैंग्वेज है। तो एक लैंग्वेज, लैंग्वेज पे आप कंसंट्रेट करके सीख लो तो आपके आगे तक के लिए ठीक हो जाएगी। तो will start with स्ट्रक्चर ऑफ प्रोग्राम, कैसा प्रोग्राम बनता है। अभी आपको जितनी चीज़ समझ में आ रही, देखिए ये बहुत डिटेल एक्चुअल में है, अभी इसमें जितना समझ में आ रहा है ज़्यादा दिमाग इसमें नहीं लगाना, क्योंकि सारी चीज़ें आगे के वीडियोस में कवर होंगी। अभी मैं सिर्फ आपको दिखा रही हूँ कि किस तरह का प्रोग्राम होता है, कि एक इसमें इंक्लूड किया जाता है this is, अच्छा पहले सबसे पहले slash star it is comment, ऐसा सेक्शन जो कभी एग्जीक्यूट नहीं करते हैं, सिर्फ डॉक्यूमेंटेशन पर्पज से यूज़ होता है। Then comes hash, ये प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव है जो लाइब्रेरी को यूज़ करने के लिए काम में आता है। किसी भी लाइब्रेरी क्या होती है जिसमें प्री डिफाइंड फंक्शंस होते हैं, उन फंक्शंस को यूज़ करने के लिए हमें इंक्लूड करनी पड़ती है लाइब्रेरी। मेन एक ऐसा पार्ट है जहाँ से ऐसा फंक्शन है जहाँ से प्रोग्रामिंग स्टार्ट, कंपाइलर को पता चलता है यहाँ से प्रोग्राम स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। ये मेन का स्कोप होता है, यहाँ से लेके यहाँ तक, जहाँ से opening braces and closing braces हैं, ठीक है। इसके अंदर ये बॉडी में आप सारे इंस्ट्रक्शंस लिखते हो, स्टेट सारे स्टेटमेंट्स लिखते हो। ये रिटर्न स्टेटमेंट है आपका रिलेटेड टू मेन, यहाँ पे वॉइड लगा है तो इसलिए रिटर्न ना भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर इंट लगा होता तो रिटर्न ज़रूरी होता, वॉइड के संग रिटर्न नहीं जाता है, ठीक है। नाउ ये तो एक छोटा सा स्ट्रक्चर है, अभी इसमें ज़्यादा दिमाग मत लगाना। पहले हम समझेंगे कि सी में क्या-क्या चीज़ें यूज़ होती हैं। सबसे पहले कैरेक्टर सेट, कौन-कौन सी चीज़ें हम यूज़ करते हैं। Alphabets A to Z and small A to Z, digits होती हैं zero to nine and its combination, ये इंटीजर्स होते हैं। Then ये सिंबल्स होते हैं, जैसे मैंने हैश यूज़ किया था प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव में, ऐसे बहुत सारे सिंबल्स होते हैं, जैसे जैसे आते जाएंगे मैं आपको बताती जाऊंगी। ऐसे ही टैब्स होते हैं, आपके जो न्यू लाइन कैरेक्टर्स होते हैं, ये सब कुछ इसमें यूज़ होता है, ये कैरेक्टर सेट है, ठीक है। अब आ जाओ टोकन्स में। टोकन क्या होता है? सी लैंग्वेज का smallest unit is token, means इसमें छोटी छोटी चीज़ें जो कुछ भी यूज़ होती हैं वो सब इसमें बताया जाएगा कि इसमें क्या क्या चीज़ें पूरी प्रोग्रामिंग में आप यूज़ करने वाले हो। तो एक एक करके हम देखेंगे। Keywords, constant, identifier, string, special symbol and operators. तो इस वीडियो में हम ये इतनी चीज़ें कवर करेंगे। ऑपरेटर थोड़ा बड़ा टॉपिक है, हम इसको नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं। कीवर्ड्स क्या है? कीवर्ड्स ऐसे वर्ड्स होते हैं सी में जिनका कोई स्पेशल मीनिंग होता है, ठीक है। इनके जैसे कि प्रिंट एफ कर रहे हैं तो प्रिंट एफ का मतलब होता है कि हमें प्रिंट करना है। स्कैन एफ का मतलब होता है इनपुट लेना है। जैसे पीछे आपने स्ट्रक्चर में देखा था इंक्लूड होता है, तो इंक्लूड का मतलब होता है कि मैं एक लाइब्रेरी को इंक्लूड कर रही हूँ। तो इन ऐसे वर्ड्स जो कि जिनका कुछ स्पेशल मीनिंग है, है वो वर्ड्स कीवर्ड्स कहलाते हैं। ये थर्टी टू कीवर्ड्स हैं, इसके अलावा भी बहुत सारे हैं।
अब लिस्ट यहाँ पे प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है कि मैं सारी लिस्ट दूँ और इलॉजिकल भी है, इसलिए मैंने थोड़े से कीवर्ड्स डाले हुए हैं कि इतने कीवर्ड्स जो आपको थोड़े बहुत नॉर्मल वर्ड्स हैं जो आप अक्सर यूज़ करोगे, जैसे इंट है, लॉन्ग है, एल्स है, ये फॉर है, इफ़ है, डू है, कंटिन्यू है, कैर है, ब्रेक है, ये बहुत फ्रिक्वेंटली यूज़ करोगे आप लोग, ठीक है। वाइल है, फ्लोट है, रिटर्न है, ये बहुत फ्रिक्वेंटली यूज़ होगा। तो ऐसे वर्ड्स जिनका कुछ स्पेशल मीनिंग है वो कीवर्ड्स कहलाते हैं। अब आ जाओ नेक्स्ट चीज़ पे, कांस्टेंट क्या होता है। कांस्टेंट कांस्टेंट जैसे नाम से पता चलता है जो चेंज ना हो रहा हो, तो ऐसे डेटा आपके प्रोग्राम के अंदर जो कि चेंज ना हो रहा हो, ठीक है। मीन्स इसका मतलब ये है कि इस ये जो वैल्यू हम यूज़ करेंगे, जो डिक्लेयर करेंगे, वो आगे जाके हम कोई चेंज नहीं कर सकते हैं। जैसे यूजिंग उसको कैसे डिफाइन करते हैं, अभी ये समझो कि जैसे हमें कोई भी डेटा हम स्टोर कर रहे हैं, उसको नाम दिया जाता है और बताया जाता है, डिक्लेयर किया जाता है किस टाइप का डेटा है। तो मैंने सपोज एक इंटीजर टाइप का डेटा स्टोर कर रही हूँ और जिसका नाम है एक्स, एक्स में फोर स्टोर कर रही हूँ और हमें कंपाइलर को बताना पड़ता है कि ये इंट टाइप का डेटा है। जब आगे हम चाहें तो इसको हम लिख सकते हैं x is equal to x plus five, means मैं एक्स की वैल्यू चेंज कर रही हूँ और वो फाइनली बन जाएगा नाइन। एक्स की वैल्यू फोर हटके नाइन हो जाएगी, यानी कि ये चेंज हो रहा है, ये वेरिएबल होता है। लेकिन अगर हम इसमें सी ओ एन एस टी लगा देंगे कांस्टेंट, इसका मतलब है कि ये चेंज नहीं हो पाएगा। उसके बाद अगर हम ऐसा स्टेटमेंट लिखते हैं तो एरर जनरेट होगी। Constant C O N S T एक कीवर्ड है जिसको जब मैं लगा देती हूँ किसी भी वेरिएबल के आगे तो वो चेंज नहीं हो सकता है during the execution of program. Similarly एक होता है hash define pre processor. Hash define pre processor सबसे ऊपर जहाँ पे इंक्लूड किया जाता है वहाँ पे हम लगाते हैं हैश डिफाइन ए सपोज लिखा और थर्टी लिखा। मीन्स ए एक नाम का वेरिएबल है जिसमें एक ए एक नाम का कांस्टेंट है, it's not variable, एक आइडेंटिफायर है जिसका जिसमें थर्टी वैल्यू है, ये भी चेंज नहीं हो सकते। तो दो तरीके से हम कांस्टेंट डिक्लेयर करते हैं। इसकी मैं पूरा डिटेल आगे समझाऊंगी किस तरह से करना है, प्रोग्रामिंग में भी दिखाऊंगी कि हम कैसे करते हैं। इसको देखिए कैसे, ये मैंने आपको दिखाया constant variable name, constant integer x, तो आपको बताना पड़ता है किस टाइप का है और क्या वेरिएबल है। Hash define name and value, इसमें ध्यान रखना बीच में इक्वल टू नहीं लगता है, ओनली स्पेस रहता है।
नेक्स्ट नेक्स्ट टोकन क्या है? अच्छा कांस्टेंट के टाइप्स क्या है? Primary constant and secondary constant. हम प्राइमरी पे पहले कंसंट्रेट करेंगे। न्यूमेरिक एंड कैरेक्टर। न्यूमेरिक में integer, it's integer constant. Integer में डेसिमल आ गया ज़ीरो टू नाइन। इंटीजर आपको पता ही है, डिजिट्स, वो डिजिट्स की बात कर रही हूँ। ऑक्टल में ज़ीरो टू सेवन के नंबर होते हैं। ऑक्टल जब हम डिफाइन करते हैं, हम आगे ये लिखते हैं और फिर वन टू लिखते हैं, means zero one two. Zero दिखाता है कि ये ऑक्टल नंबर है, ज़ीरो दिखाता है, सॉरी, ज़ीरो दिखाता है कि ये ऑक्टल नंबर है। हेक्साडेसिमल कैसे लिखते हैं? ज़ीरो, वो सॉरी, रो एक्स लगता है इसमें, इसका मतलब ये जिसके आगे ये लग गया उसका मतलब ये हेक्साडेसिमल नंबर है। तो ये सब टाइप्स हैं जिस तरह के कांस्टेंट में हम जिस टाइप का डेटा हम कांस्टेंट में डालते हैं वो डेटा टाइप है। रियल कांस्टेंट क्या होते हैं? 2.5 माइनस थ्री पॉइंट सिक्स, जिसमें डेसिमल नंबर है, या फिर कई जगह आपने देखा होगा ये भी लिखा होता है, इसका मतलब होता है two into ten raise to the power two. Zero point five E five, इसका मतलब होता है zero point five into ten raise to the power five. ये रियल कांस्टेंट कहलाते हैं जिसमें डेसिमल नंबर होते हैं, वो रियल कांस्टेंट होते हैं। अब आ जाओ कैरेक्टर कांस्टेंट। कैरेक्टर कांस्टेंट क्या होंगे? सिंगल अल्फाबेट, सिंगल एक अल्फाबेट होगा, वो कैरेक्टर कांस्टेंट होगा। स्ट्रिंग कांस्टेंट क्या होगा? सपोज मैं अपना नाम लिख रही हूँ, multiple characters in double inverted commas में डिफरेंस देखिएगा, ये सिंगल कोट्स में होता है, ये डबल कोट्स में होता है। String constant. Backslash character constant क्या होता है? बैकस्लैश एन, ये भी पूरा डिटेल में आगे बताऊंगी, अभी जैसे जैसे आएगा वैसे बताऊंगी। अभी फिलहाल इतना समझो कि बैकस्लैश एन कैरेक्टर कौन सा होता है, जैसे न्यू लाइन कैरेक्टर है जो हम प्रिंट में लगाएंगे, टैब है, बेल है, अलर्ट बेल कैरेक्टर। तो इस तरह के कुछ एक आपके पास आपको जब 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 आएगा वैसे वैसा मैं बताऊंगी। तो मेन ये दो दो मेन ये यूज़ होते हैं, बाकी और भी जो आएंगे वो मैं फ्यूचर में बताती रहूँगी। इस तरह के कांस्टेंट सब कैरेक्टर कांस्टेंट में आ गए। सेकेंडरी कांस्टेंट क्या होते हैं? जो प्राइमरी कांस्टेंट से मिलके बने होते हैं, प्राइमरी कांस्टेंट से मिलके बने होते हैं। जैसे एरे है, एरे क्या होता है? अगेन इसके पूरे पूरे चैप्टर से मैं पूरा डिटेल में आपको समझाऊंगी। अभी at this point of time ये समझो, array is a collection of homogeneous element. Pointer होता है, स्ट्रक्चर हेट्रोजीनियस एलिमेंट्स का कलेक्शन, ऐसे ही यूनियन होता है, इनम होता है। मीन्स बेसिकली वो इन सबसे मिलके बने होते हैं आपके सेकेंडरी कांस्टेंट। इसके भी जैसे जैसे आएगा वैसे बताऊंगी आपको। नेक्स्ट आया वेरिएबल्स। वेरिएबल जैसे मैंने आपको बोला था कांस्टेंट, जी कांस्टेंट में वैल्यू चेंज नहीं होती, वेरिएबल का नाम से ही पता चल रहा है इसकी वैल्यू आराम से चेंज हो जाती है। कैसे हम डिफाइन करते हैं? इंट एक्स, ये मैंने डिफाइन डिक्लेयर कर दिया। इसको डिफाइन करना है तो int x is equal to four.
डेफिनेशन जो होती है, जो मैं डेफिनेशन बोल रही हूँ, यानी कि इसमें वैल्यू डालना, ये दो तरीके से होती है, एक रन टाइम, एक कंपाइल टाइम। अगर मैं लिख रही हूँ इंट नाम का मेरा एक इंट टाइप का मेरा एक वेरिएबल है एक्स, जिसमें फोर वैल्यू है, मतलब मैं यहीं पर डिक्लेयर कर रही हूँ और यहीं पर डिफाइन कर रही हूँ। डिक्लेरेशन मीन्स मुझे बताना कि किस नाम का वेरिएबल है और किस डेटा टाइप का है, वो डिक्लेरेशन है। जब मैं उसमें वैल्यू डाल रही हूँ तो वो डेफिनेशन होती है। तो जब हम डिक्लेरेशन और डेफिनेशन साथ में करते हैं, that is compile time. ये कहलाता है कंपाइल टाइम। क्यों कंपाइल टाइम? क्योंकि जब मैं कंपाइल करूँगी, जैसे ही मैं उसमें कीज़ दबा के कॉम्बिनेशन कंट्रोल एफ नाइन करके कीज़ दबा के कंपाइल करूँगी, तभी ये आपका, अ, उसी समय पे ये आपका वैल्यू असाइन हो जाएगी एक्स में। ठीक है, रन टाइम क्या होता है? जब मैं यूज़र से इनपुट लूँगी, जब मैंने ऐसे डिक्लेयर किया कि भाई इंटर नाम का एक्स है, बाद में प्रोग्राम के रन करने के टाइम पे I ask user to give input, then whatever input user is giving वो मैं असाइन कर दूँगी एक्स में। That is run time, run time definition. I hope ये वेरिएबल का कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। तो हम किस तरह से डिक्लेयर करते हैं, हम चाहें तो मल्टीपल डिक्लेरेशन भी कर सकते हैं। इंट एक्स वाई जेड तीन भी डिक्लेयर कर सकते हैं, हम चाहें तो एक भी डिक्लेयर कर सकते हैं। डेफिनेशन में हम चाहें तो एक को डिफाइन करें, हम चाहें तो x is equal to two, y is equal to three and so on declare कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से जैसे डिफाइन होते हैं सारे वेरिएबल्स। नेक्स्ट कंसेप्ट है आइडेंटिफायर का। अब जो मैंने वेरिएबल बोले हैं वो वैल्यूज जो चेंज हो सकती हैं वो वेरिएबल है। अब इनका जो नाम दिया जाता है, मैंने लिखा आपको के सामने x is equal to four, या मैंने लिखा कैरेक्टर, कैरेक्टर नेम, मेरे नेम नाम का एक वेरिएबल है जिसमें कि टेन कैरेक्टर्स हैं। या अब ये जो नेम है ये कहलाता है आइडेंटिफायर। जो नाम हम देते हैं उस वेरिएबल को वो कहलाता है आइडेंटिफायर। अब ये जो नेम दिया है ऐसे कुछ भी दे नहीं दे सकते हम, इसके रूल्स होते हैं। क्या रूल होता है? पहली बात तो ये each identifier has to be unique one, means अब एक बार नेम मैंने यूज़ कर लिया, अब इस नाम को उस प्रोग्राम में किसी और के लिए यूज़ नहीं कर सकते। अगर मैंने किसी और के लिए मान लीजिए एक इंटीजर डिफाइन किया, अब मैं कैरेक्टर के लिए यूज़ करूँगी तो एरर आ जाएगी। ठीक है, तो किसी और के लिए यूज़ नहीं कर सकते, it is always unique for one program. ठीक है, फिर जो, जो it should not start with a number. उसमें कभी भी मैं अगर वेरिएबल का नाम लिख रही हूँ तो मैं नेम वन लिख सकती हूँ, वन नेम नहीं लिख सकती हूँ। N A to M E सही है, पर स्टार्टिंग में नंबर नहीं होना चाहिए, ना नंबर होना चाहिए। ठीक है, इसमें स्टार्टिंग में केवल अंडरस्कोर अलाउड है।
स्पेशल सिंबल नहीं होना चाहिए, इसमें कोई भी स्पेशल सिंबल नहीं होना चाहिए, या फिर अल्फ़ाबेट हो या अंडरस्कोर हो। उसके बाद आप कुछ भी कैरेक्टर डाल सकते हो, कोई भी डिजिट डाल सकते हो। स्पेशल कैरेक्टर्स हैश हम नहीं डाल सकते हैं, हाइफन हम नहीं डाल सकते हैं, एक्सक्लेमेशन मार्क्स हम नहीं डाल सकते हैं। तो ये जो स्पेशल कैरेक्टर्स है वो हम यूज़ नहीं कर सकते हैं। फिर अगर मैं बोलूँ name and name and name, तीनों अलग अलग है, it is case sensitive language. ये डिफरेंट है इससे और ये डिफरेंट है इससे, मीन्स तीनों अलग अलग हैं, तीनों में कोई रिलेशन नहीं है, तीनों की वैल्यू हम अलग कर सकते हैं, तीनों को एक्सेसिंग हम अलग कर सकते हैं, क्योंकि केस सेंसिटिव लैंग्वेज है तो तीनों में आपस में कोई रिलेशन नहीं है, तीनों डिफरेंट है। मैक्सिमम लेंथ कितनी हो सकती है? थर्टी वन कैरेक्टर्स की हो सकती है। किसी भी वेरिएबल के नाम में आइडेंटिफायर की maximum length thirty one characters की हो सकती है। नेम ऑफ, फिर नेम लॉजिकल होना चाहिए, हम कुछ भी नहीं लिख सकते, हम name is equal to ten नहीं लिख सकते, एरर नहीं आएगी, लेकिन जब कोई भी प्रोग्राम आपका देखेगा तो बहुत इलॉजिकल नज़र आएगा, ठीक है। तो जब भी आप वेरिएबल का नाम दें, it should be logical, it should be meaningful. अगर मान लो मुझे इंटरेस्ट लिखना है, ठीक है, आ, मुझे इंटरेस्ट निकालना है तो प्रिंसिपल रेट टाइम चाहिए। अब उसमें वेरिएबल का नाम पीआरटी या प्रिंसिपल रेट टाइम की जगह आप डाल रहे हो लेंथ एंड ब्रेथ, एरर कुछ नहीं आ रही है, लेकिन that sounds illogical, ठीक है। तो it should be meaningful and identifier should not start with a number, already मैं बता चुकी हूँ। Next topic is data type. किस तरह का डेटा हम अपने वेरिएबल में या कांस्टेंट में डाल रहे हैं, that is data type. Integer, float और कैरेक्टर, तीन बेसिक डेटा टाइप है। इसको मिलके बाकी के डेटा टाइप बनते हैं। जैसे कि इंटीजर में आई सारी digits one two zero to nine, ठीक है, ज़ीरो टू नाइन नेगेटिव भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है। फ्लोट, फ्लोट क्या होता है? Two point five, two point six, three point nine, decimal number को हम फ्लोट बोलते हैं। Character, single character, single character आपका ए बी सी डी, इसमें हम भले ही नंबर भी डाल रहे हैं तो भी आपका वो कैरेक्टर होगा, ये इंटीजर में नहीं आएगा क्योंकि हमने इन्वर्टेड कॉमास सिंगल कोट्स लगाए हैं, या डबल कोट्स भी लगाएँगे तो भी वो कैरेक्टर या स्ट्रिंग ही रहने वाला है। स्ट्रिंग और हम कह सकते हैं स्ट्रिंग टाइप का डेटा। एक्चुअली स्ट्रिंग मैंने मेंशन क्यों नहीं किया है, क्योंकि string is basically combination of character, it is array of character, वो इस कैटेगरी में आ जाता है। String is not basic data type क्योंकि स्ट्रिंग जो है कैरेक्टर का एरे कहलाता है। वैसे मैंने लिखा char N five is equal to Ram, ये होता स्ट्रिंग है, लेकिन एक्चुअली में क्या होता है, ये एक एरे होता है कैरेक्टर्स का, इसलिए ये बेसिक डेटा टाइप में नहीं आता है। फाइन।
अब इसके लिए अब मान लो छोटा छोटा नंबर है तो हम शॉर्ट इंट लिख देते हैं, शॉर्ट इंट। बड़ा है हम लॉन्ग इंट लिख देते हैं, ठीक है। फ्लोट है, बड़ा नंबर है तो हम डबल लिख से देते हैं। कैरेक्टर, कैरेक्टर तो कैरेक्टर ही रहने वाला है। इस तरह से क्लॉजेज ऐड हो जाते हैं इसमें। वो फिर बोल रही हूँ मैं, जैसे जैसे आएगा वैसे मैं बताऊंगी आपको। डिराइव्ड डेटा टाइप्स क्या होते हैं, जो इनसे मिलके बने हैं। अगेन सेम जो मैंने आपको पहले बताया था कि array is a combination of homogeneous element, इसमें हेट्रोजीनियस एलिमेंट होते हैं। पॉइंटर मेमोरी को जो पॉइंट करता है एक्सेसिंग के लिए, आपका आगे आएगा पूरा चैप्टर है पॉइंटर्स का रिलेटेड। इनम्स हम अपने वेरिएबल डिफाइन करते हैं टाइप टाइप डेफ से। तो ये सब चीज़ें ये डिराइव्ड डेटा टाइप्स में आती हैं। नेक्स्ट चीज़ आ गई स्ट्रिंग। जैसे मैंने आपको बताया it is array of character. हर एक स्ट्रिंग में <coughs> सारी स्ट्रिंग ख़त्म होती है नल कैरेक्टर से, बैकस्लैश ज़ीरो। <coughs> जैसे मैंने लिखा <coughs> B five is equal to hello, हमने इतना लिखा, ऑटोमेटिकली क्या होगा, इसमें नल कैरेक्टर ऐड हो जाता है। <coughs> इसको हम ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं। <coughs> देखिए ये ये कैरेक्टर एरे हो गया, कैरेक्टर का एरे यानी कि स्ट्रिंग हो गई। <coughs> तो string is basically array of characters. Last चीज जो है वो सिंबल्स। कौन कौन से सिंबल यूज होते हैं हमारे? सिंपल ब्रैकेट फंक्शंस में यूज होते हैं, स्क्वायर ब्रैकेट आपके <coughs> इंडेक्सिंग में यूज होते हैं, बहुत जगह यूज होंगे। जो मेन मेन चीज़ है वो मैं बता रही हूँ। जैसे हम कभी एरे डिफाइन करते हैं तो उसके वेरिएबल को, उसके वैल्यू को एक्सेस करने के लिए यूज़ होते हैं। कर्ली ब्रेसेस आपके स्कोप में यूज़ होते हैं फंक्शंस में या फिर फॉर लूप में, इफ़ में। कॉमा आपके कई सारे वेरिएबल्स डिक्लेयर कर रहे हो, सपोज जैसे आपने किया था इंट एक्स कॉमा वाई, ऐसी जगह पे यूज़ होते हैं। हैश यूज़ होता है आपका इंक्लूड करने के लिए, प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव है। एस्ट्रिक आपका मल्टीप्लाई के लिए भी यूज़ होता है, पॉइंटर के लिए भी यूज़ होता है। टिल्ड साइन यूज़ होता है आपकी मेमोरी जो आपने एलोकेट की है, रन टाइम एलोकेशन जो किया है मेमोरी का, उसको डिस्ट्रक्ट करने के लिए, उसको ख़त्म करने के लिए टिल्ड साइन यूज़ होता है। पीरियड होता है आपके सपोज स्ट्रक्चर है उसके एलिमेंट्स को यूज़ करने के लिए। तो ये सारे सिंबल्स आप आगे यूज़ करोगे, ठीक है। अब मैं ये सारी चीज़ों को with installation of Turbo C मैं आपको दिखाऊंगी आपके लैपटॉप पे।
So guys, so very first thing which I am going to tell you is how to download <clears throat> Turbo C plus plus या टर्बो सी जिस कहाँ पे आप प्रोग्राम रन करोगे, ठीक है? तो आप सबसे पहले क्या डालोगे? स्टडीओपीडिया टर्बो सी ये सर्च में डालोगे तो आपको ये स्टडीओपीडिया का देखिए लिंक आ जाएगा। ये लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूँगी तो आप वहीं से क्लिक करके भी डाल सकते हो, ठीक है? उसके बाद नीचे जाएँगे हम, देखिए download Turbo C C plus plus. तो जो सी प्लस प्लस का प्लेटफॉर्म होता है उसमें सी के सारे प्रोग्राम रन होते हैं, ठीक है? तो उसमें हम वो डाउनलोड कर देंगे। फाइन, मैंने इसको डाउनलोड्स को खोलूँगी मैं। शो इन फोल्डर। अब यहाँ पे आपको एक्सट्रैक्ट करना है, ठीक है? एक्सट्रैक्ट हेयर कर दिया मैंने। देखिए फोल्डर बन गया टर्बो सी का। डबल क्लिक किया और आपको सेटअप को रन करना है, ठीक है? जब आप सेटअप रन करोगे, मेरे में ऑलरेडी इंस्टॉल है, फाइन। आपको क्या है, सेटअप को रन करोगे ऑटोमेटिकली बहुत जल्दी फ्रैक्शंस ऑफ सेकंड में हो जाएगा। आप आप नेक्स्ट करके इंस्टॉल करोगे और फाइनली फिनिश पे क्लिक करोगे। जब आप फिनिश, मैं इसको कर नहीं रही हूँ क्योंकि मेरे में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। जब आप फिनिश को क्लिक कर लोगे तो यहाँ डेस्कटॉप पे, डेस्कटॉप पे देखिए यहाँ पे आइकन बना हुआ आ जाएगा। इसको डबल क्लिक करना है आपको। Start Turbo C plus plus. ये देखिए, ये आपकी एक ये इसकी सी सी प्लस प्लस की विंडो आ गई है। यहाँ पे सी के प्रोग्राम रन होंगे। कई बार क्या होता है, ये विंडो ना छोटी होती है तो बच्चे परेशान होते हैं इसको बड़ी करें कैसे करें। तो आपको कीज का कॉम्बिनेशन आप कहीं पे लिख लो, ऑल्ट एंड एंटर साथ में प्रेस करना है, तो आपकी ये स्क्रीन है वो बड़ी हो जाएगी। यहाँ पे फाइल में न्यू करना है, ठीक है। अब मैं आपको प्रोग्राम्स बताऊँगी, फिर बताऊँगी रन कैसे करना है इसको। ये ये जो एरो है, यहाँ पे एरो करेंगे तो ये जितने भी एरर्स भी डिस्प्ले हो रहे हैं वो फुल स्क्रीन गायब होकर फुल स्क्रीन हो जाएगी। और ये जो बटन है यहाँ से हम स्क्रीन को, उस पर्टिकुलर प्रोग्राम को क्लोज कर सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम इंक्लूड करते हैं फाइल। अब ये जो इंक्लूड किया जाता है, this is pre processor directive, जो हैश है उसको कहते हैं प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव। ये क्या करता है, लाइब्रेरी को लाइब्रेरी को इंपोर्ट करता है, ठीक है, इंक्लूड करता है basically. S T D I O dot H is standard input output library. जितने भी इनपुट आउटपुट ऑपरेशन है वो इस वाली लाइब्रेरी के थ्रू होते हैं, ठीक है। जो कोनियो डॉट एच है, कंसोल इनपुट आउटपुट, ये जो सॉरी यहाँ पे हैश इंक्लूड conio dot H ठीक है? ये होती है आपकी क्लियर स्क्रीन के लिए, वो भी सब एक एक करके बताऊँगी मैं, और गेट सी एच भी डालना है तो आपको कोनियो ये हेडर फ़ाइल ज़रूरत पड़ेगी। अब कहाँ पड़ेगी वो मैं भी आपको बताती हूँ। मेन बताता है वॉइड मेन बताता है आपका स्टार्ट ऑफ़ प्रोग्राम ठीक है? ये एक फ़ंक्शन होता है, यहीं से प्रोग्रामिंग स्टार्ट होती है। वॉइड इसका रिटर्न टाइप होता है। जितना जहाँ हमने ओपन किया ब्रेस वहाँ हमें क्लोज भी करना पड़ता है। वॉइड इसका रिटर्न टाइप होता है, इसको नहीं भी लिखोगे तो चलेगा। वार्निंग आती है it's okay कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। रिटर्न टाइप इसका बाय डिफ़ॉल्ट इंटीजर होता है। तो अगर हम इसमें यहाँ पे नीचे रिटर्न स्टेटमेंट नहीं लगाएँगे तो वार्निंग आती है, लेकिन उससे प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन पर प्रॉब्लम नहीं आएगी। वॉइड मेन लिखो मेन लिख सकते हो इंट मेन लिख सकते हो, कुछ भी लिख लो, सब चलेगा। ठीक है, अब वेरिएबल डिक्लेरेशन अगर मेरे को वेरिएबल एक सपोज़ करना है x is equal to twenty comma y is equal to thirty comma z मैंने तीन वेरिएबल ले लिए। हर फ़ंक्शंस के अलावा लूप्स के अलावा और if else statement के अलावा, सारे स्टेटमेंट में सेमी कोलन मैंडेटरी है। सेमी कोलन बताता है कि वो स्टेटमेंट खत्म हो गया है, ठीक है? अब <clears throat> print करना है तो हम पहले तो हम सपोज़ मुझे एडिशन करना है, x is equal to x plus y, ठीक है? मेरे को एडिशन करना है, अब इसको प्रिंट करना है। प्रिंट करने के लिए जो फ़ंक्शन यूज़ होता है प्रिंट का प्रिंट एफ़ का पूरा डिटेल मैं आगे वाले वीडियोस में दूँगी। ये बेसिक चीज़ है जो आपको पता चले कैसे प्रोग्राम को लिखना है। प्रिंट एफ़ ब्रैकेट, दो ब्रैकेट होते हैं। इसके अंदर कोट्स में हम इन्वर्टेड कॉमास में जो कुछ भी लिखते हैं वो एज it is screen पे प्रिंट हो जाता है। तो एडिशन इज़, अब मुझे जहाँ पे एडिशन इसके बाद सॉरी या सम इज़ कुछ भी लिख दो, एडिशन लिख दो या फिर सम इज़ कुछ भी लिखकर इस, अब इसके बाद मुझे वैल्यू चाहिए, जहाँ वैल्यू चाहिए है वहाँ पे मुझे परसेंटेज डी लगाना पड़ेगा अगर मैं इंटीजर वैल्यू डिस्प्ले करना चाह रही हूँ। वो मैं आपको फ्यूचर में बताऊँगी कि कब क्या चीज़ यूज़ होती है। अभी ये समझो कि मुझे, क्योंकि यहाँ पे इंटीजर सम, जो सम आएगा वो ऑब्वियसली इंटीजर वैल्यू आएगी, इसलिए मैं यहाँ पे परसेंटेज डी लिख रही हूँ। कॉमा के बाद अब परसेंटेज डी की जो वैल्यू होगी वो कहाँ से उठाएगा, वो कॉमा के बाद जो वेरिएबल लगाएँगे हम जेड, जेड में हमारा सम है, वो सम जो है हम जो लगाएँगे वहाँ से उठाएगा, ठीक है। अब उसके बाद मैं इसको देखिए रन करना है, तो एक तरीका तो ये है आप यहाँ से पहले तो कंपाइल करो, ऑल्ट एफ नाइन से कंपाइल होता है, ठीक है, सक्सेस हो गया। और उसके बाद यहाँ से रन से आप रन करो कंट्रोल एफ नाइन से। <clears throat> ठीक है, अब शॉर्टकट की क्या है? कंट्रोल एफ नाइन करेंगे आप। सी अब इसके बाद हाँ आउटपुट आपको नहीं दिखा, आउटपुट नहीं दिखा, क्यों नहीं दिखा? हमें आउटपुट देखना है। शॉर्टकट कीज जो मैं बोल रही हूँ वो लिखते जाओ। ऑल्ट एफ फाइव से, ऑल्ट एफ फाइव से आप आउटपुट देख पाओगे। ठीक है, अब मैं इसको सपोज फिर से रन कर रही हूँ, कंट्रोल एफ नाइन से रन कर रही हूँ दोबारा से। ये देखिए दोबारा रन किया, ऑल्ट एफ फाइव से दोबारा आउटपुट देख रही हूँ। तो देखो पीछे वाला आउटपुट हमें जाता नहीं है, वो वहीं रहता है। अगर मैं चाहती हूँ कि हर बार वो पीछे वाला आउटपुट ना रहे तो आपने क्या करना है, जहां ये वेरिएबल्स डिक्लेयर किए है उसके आगे लिख दो C L R S C R, and ये जो फंक्शन है वो रिलेटेड है कोनियो डॉट एच से। अगेन मैं रन कर रही हूँ ऑल्ट एफ फाइव से, मैं फिर से आउटपुट देखूँ तो मुझे बार बार ऑल्ट एफ फाइव दबाना पड़ रहा है आउटपुट देखने के लिए। मैं चाह रही हूँ कि ऑटोमेटिकली वो आउटपुट स्क्रीन पे रहे, तो उसके लिए एक फंक्शन लगता है that is get C H. ये लगा दोगे तो देखिए मैं रन कर रही हूँ तो ऑटोमेटिकली वो आउटपुट स्क्रीन पे जाएगा और alt function F nine output screen पे ही रहेगा जब तक आप एंटर की प्रेस नहीं करोगे। अब मैं एंटर की प्रेस कर रही हूँ तो देखिए वापस अपने स्क्रीन पे आ गया। इतनी चीज समझ में आई होगी। अब नेक्स्ट चीज जो बात, ये तो क्या किया हमने वेरिएबल। अब जो कांस्टेंट होता है वो कांस्टेंट कैसे डिफाइन करते हैं। अब सपोज मैंने यहाँ पे लिखा है C O N S T constant, suppose M is int type का कांस्टेंट है, एम जिसकी वैल्यू है टू, ठीक है। अब अगर मैं इसको चेंज करने की कोशिश करूंगी, m is equal to m plus three, ठीक है, तो देखिए मैं इसको रन कर रही हूं तो एरर्स आएगी। क्या एरर I? Can not modify constant object. जबकि अगर मैं यहाँ पे x is equal to x plus three लिखूंगी तो देखिए ये कोई एरर नहीं आएगी क्योंकि वो वेरिएबल है। कांस्टेंट को आप चेंज नहीं कर सकते हो, वो वेरिएबल को चेंज कर सकते हो। दूसरा जो मैंने बताया था प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव को यूज करके आप कोई भी वैल्यू डिफाइन कर सकते हो। हैश डिफाइन, आप किसी भी नाम का एक वेरिएबल ले लो, स्पेस थ्री, ठीक है। इसको मैं यहाँ पे यूज कर सकती हूँ, x is equal to a plus three. Print को मैं x print कर देती हूँ सम की जगह। देखिए सिक्स आया, क्यों सिक्स आया? ए की वैल्यू थी थ्री और इसमें मैंने थ्री और ऐड कर दिया और प्रिंट कर दिया। तो ये जो डिफाइन होता है उसमें ध्यान रखना, डिफाइन के बाद स्पेस आता है, फिर वेरिएबल का नाम आता है और फिर स्पेस आता है, इक्वल टू नहीं आता है, ठीक है, और फिर वैल्यू आती है। इस तरह से हम छोटे छोटे प्रोग्राम रन करते हैं। अब मुझे इसको सेव करना है तो आप क्या करोगे, फाइल उसके बाद फ़ाइल में जाइए, फिर सेव या सेव एज पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आप जो भी नाम दोगे उसका फ़र्स्ट प्रोग्राम डाल रही हूँ मैं, फ़र्स्ट प्रोग्राम डाला मैंने नाम और सेव कर दिया। तो देखिए यहाँ पे नो नेम करके जो लिखा आ रहा था, अब इसका नाम आ जाएगा फ़र्स्ट प्रोग्राम। ठीक है, तो इस तरह से हमें सब प्रोग्राम रन करने हैं। इसको मुझे मान लो इस पर्टिकुलर प्रोग्राम को क्लोज करना है तो मुझे मैं यहाँ से कर सकती हूँ क्लोज। ठीक है, सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम है, हैंग हो रहा है, यहाँ पे क्लिक करके आप क्लोज कर सकते हो। ठीक है, कुछ प्रॉब्लम है मेरे इस प्रोग्राम में जो क्लिक नहीं हो रहा, किसी भी मेन्यू पे भी क्लिक नहीं हो रहा। एनीवेज, तो मुझे अगर मुझे ओपन करना है, मैंने शॉर्टकट की यूज़ करी, माउस से मेरा क्लिक नहीं हो रहा है तो मैंने शॉर्टकट की यूज करी, यूज़ करी ऑल्ट एफ। इससे क्या होगा, मैं एरो की यूज़ करके कोई भी जो ज, कोई भी कमांड है वो दे सकती हूँ। ओपन करना है तो ओपन किया। ठीक है, यूजली हमारे सारे प्रोग्राम्स बिन में सेव होते हैं, बाय डिफ़ॉल्ट बिन में सेव होते हैं। ठीक है, तो यहाँ से आप जो भी प्रोग्राम खोलना चाहें, मेरे पास इतने सारे प्रोग्राम हैं, जो भी प्रोग्राम खोलना चाहे वो खोल सकते हो। ठीक है, और इससे आप क्लोज कर लोगे। अभी मेरा माउस का बटन नहीं चल रहा है, मुझे नहीं मालूम है क्या प्रॉब्लम है, इसलिए यहाँ पे क्लोज नहीं हो रहा, अदरवाइज इससे क्लोज हो जाएगा और इससे आप फुल स्क्रीन कर सकते हो। इस पर क्लिक कर रही हूँ मैं, लेकिन फुल स्क्रीन नहीं हो रही थी, इनिशियली हो रही थी। ठीक है, इतना समझ में आया। और जब मुझे एग्जिट करना है तो ऑल्ट एफ करके यहाँ पे या फिर सीधे माउस से फाइल पे क्लिक करो और क्विट या shortcut key is alt X, इससे मैंने एग्जिट कर लिया। And now you can close it. I hope you understood the basic concepts of this video. Next video में मैं ऑपरेटर्स को पूरा एक्सप्लेन करूंगी with all the programs. If you like this video please like and subscribe, hit the bell icon. Thank you and have a nice day ahead.